Hello everyone, welcome back to my channel 777 Soul Tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए जानेंगे। यूएस देम पर मैं reading करूँगी, काफ़ी टाइम हो गया यूएस देम पर reading नहीं हुआ है। तो यूएस देम आप और आपके पर्सन की लाइफ में चल क्या रहा है, दोनों एक दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हो, आगे क्या एक्शन लेने वाले हो, तो ये सारी बातें जानेंगे। ऑब्वियसली ये आपका लव प्रेडिक्शन है। तो शुरू करने से पहले एक बात मैं बता दूं कि ये जनरल प्रेडिक्शन है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और reading ये टाइमलेस है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आराम से देखें। और अगर आपको अपने लिए डिटेल में personal reading चाहिए तो उसका भी Option है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप मुझे डीएम कर सकते हैं। प्राइजेज और डिटेल सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तो अच्छे से पढ़कर तभी मुझे मैसेज करना। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या आता है। सबसे पहले आप दोनों की लाइफ में चल क्या रहा है, लेट्स सी। ये आपके लिए कार्ड है बैलेंस, और ये आपके पार्टनर के लिए कार्ड है रिलीज। इम्पास आपके लिए है एंड सर्विस आपके पार्टनर की तरफ से है। वर्काहॉलिक आपकी तरफ से है। ओह माय गॉड, हम्म, पैशन दोनों की तरफ से आया है, ठीक है। चलो इनको अब हम डिस्क्राइब करते हैं। तो देखो, जैसे कि मैंने शायद कल ही reading की थी या मैंने शायद आज reading की है, बट बैलेंस का कुछ मेंशन हुआ था और आपकी साइड से बैलेंस का कार्ड आया है। आप बहुत सारा काम करने के लिए रेडी हो। मुझे आपकी तरफ से ना एक अलग ही एनर्जी मिल रही है कि आप ना बहुत पैशन के साथ अपने सारे काम करने के लिए तैयार हो। आप बिल्कुल भी रोना धोना पसंद नहीं करना चाहते। लाइक मैं नहीं रोना, मुझे रोना ही नहीं है, मुझे तो काम करना है, मुझे तो लाइफ में बैलेंस क्रिएट करना है, मुझे अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। कुछ ऐसी एनर्जी में आप मुझको दिख रहे हो। बहुत सारा फेथ डिवाइन पर रखकर, आप अपने ऊपर फेथ रखकर आगे का काम करना चाहते हो ताकि लाइफ में आपको, आपको अचीवमेंट्स मिले, आपको आपके रिवॉर्ड्स मिले, ठीक है। अब आप बिल्कुल भी रोओगे नहीं और नेगेटिव फील नहीं करोगे, क्योंकि आप, आप एक अच्छा बैलेंस बनाना चाहते हो। और साथ ही साथ ये वर्काहॉलिक का कार्ड दिखा रहा है कि कितने पैशन के साथ आप काम करने के लिए तैयार हो। फेथ आपने रख लिया है डिवाइन पर। और इम्पास का मतलब ये है कि आप अपने सरप्राइजेस को देखो दोनों हाथ से पक-, अ, लेने के लिए बिल्कुल तैयार हो कि यस, मुझे बहुत सारे सरप्राइजेस मिलने वाले हैं, मुझे बहुत सारा अबंडेंस मिलने वाला है, प्रॉस्पेरिटी मिलने वाली है। तो आपका ऑरा, आपका प्रोस्पेक्टिव बहुत पॉजिटिव हो जाएगा आने वा-, आने वाले टाइम में। और हो सकता है अभी से आप ये चीज़ फील करने लगे हो। तो यस, बैलेंस अच्छा बनेगा। आपका पूरा फोकस लाइफ के बैलेंस पर है, अब अपने खुद के काम पर है और अपनी अचीवमेंट्स पर है। यहीं पर अगर मैं आपके पार्टनर की बात करूं तो अकेले बैठे रो रहे हैं, इनकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी है इस टाइम और ये उसको रिलीज़ करना चाहते हैं। हो सकता है इनके यहाँ से कोई लव्ड वन इनका कोई बड़ा थोड़ा सा बीमार है अभी, तो उसको उसको लेकर भी थोड़ा टेंशन में है। तो आपके पर्सन की लाइफ में अभी सही टाइम चल नहीं रहा है, ये काफ़ी चीज़ें फेस कर रहे हैं, प्रॉब्लम्स हैं इनके पास, लेकिन फिर भी इनका भी प्रोस्पेक्टिव देखो, इनकी भी थिंकिंग देखो, इनके भी गट फीलिंग्स ये है कि ये सारे चैलेंजेस को एक्सेप्ट कर कर ये भी अपनी ज़िंदगी में एक बैलेंस बनाने की कोशिश करेंगे, बिकॉज दोनों हाथों में बकेट है, इसमें पेंट है, तो लाइफ को ब्यूटीफुली पेंट करने की कोशिश करेंगे और जितनी भी टेंशन वरीज है उसको रिलीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये थोड़ा सा अच्छा फील करें। अभी आपसे भी नो कांटेक्ट हो सकता है, लेकिन आपका प्रोस्पेक्टिव जो है ना लाइफ को लेकर वो बहुत पॉजिटिव हो गया गाइस, नज़र ना लगे आपको, लेकिन यस आपका जो अब का जो माइंडसेट है वो बहुत अच्छा है। ऐसा ही माइंडसेट रखोगे ना आप, आप हायर फ्रीक्वेंसी जोन में चले जाओगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है खुश रहने के लिए, अपने टारगेट्स अचीव करने के लिए, क्योंकि उसी जोन में जाके, हायर फ्रीक्वेंसी जोन में जाकर आपके सारे काम अच्छे से कंप्लीट होते हैं और आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, ब्लेसिंग्स मिलती है, आपको आपका कर्म का रिवॉर्ड मिलता है। ठीक है, तो आप बहुत अच्छा कर रहे हो। आपके पर्सन की लाइफ में भी थोड़े प्रॉब्लम्स हैं, तो अगर आप अच्छे से रहोगे तो कुछ ना कुछ अच्छी एनर्जी यहाँ पर आप दोगे, तो एक तरीके से इनडायरेक्टली आप अपने पार्टनर की मदद कर सकते हो प्रेयर करके, मैनिफेस्ट करके, ताकि इनको थोड़ी और एनर्जी मिले, क्योंकि इनकी लाइफ में ना काफ़ी चीज़ें अभी प्रॉब्लमेटिक हो चुकी हैं जिसको ठीक होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो अगर आप दोनों एक दूसरे के लिए प्रेयर भी करते हो तो ये बहुत अच्छी बात है, आपको ये करना चाहिए। ओके, चलो एक दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हो, ये तो आपकी ज़िंदगी हो गई कि क्या हो रहा है आप दोनों की लाइफ में। आप चाहते हो आपके पार्टनर की खुशियाँ, आपके पार्टनर चाहते हैं कि यूनिवर्स आप दोनों को वो सब चीज़ें दे जो आप दोनों डिज़र्व करते हो। हैंगमैन, हाई प्रीस्टेस, ये आपके साथ टेलीपैथिकल कनेक्शन बना रहे हैं और आपको लगता है कि बहुत डिले हो रहा है, लेकिन आप इस डिले के डिले में भी खुश रहने की कोशिश कर रहे हो, तो ये अच्छी बात है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स, दो नाइन के कार्ड आ गए, and we have again nine of wands. देखो ये कितना अकेलापन फील कर रहे हैं, तो बात तो नहीं कर सकते लेकिन टेलीपैथिकल कनेक्शन बना रहे हैं और आप अपनी फ्रीडम, अपने लाइफ में अचीवमेंट्स हासिल करने के लिए बिल्कुल रेडी हो। एंड फोर ऑफ सोर्ड्स, आपने अपनी क्योंकि सारी की सारी टेंशन को ना सरेंडर कर दिया है, दैट इज़ वाई तभी आप इतना अच्छा फील कर रहे हो अपने पार्टनर के लिए भी, खुद के लिए भी, और आपके पार्टनर को भी डेस्टिनी पर, यूनिवर्स पर पूरा ट्रस्ट है, दैट इज़ वाई वो आपके साथ एक टेलीपैथिक कनेक्शन बनाएंगे। आप दोनों एक दूसरे के वेल विशर हो, डोंट वरी, सब अच्छा हो जाएगा। आपके पर्सन के लिए आप प्रेयर कर सकते हो ताकि इनकी लाइफ से भी नेगेटिविटी जल्दी से जल्दी निकल जाए और आप दोनों एक ट्रैक पर आ जाओ, सही से एक दूसरे को मैनिफेस्ट करो। ठीक है, ये चीज़ें आ रही हैं। पैशनेट हो आप, नो डाउट, This could be the one. Yes, this could be the one. And reconciliation, reconciliation के कार्ड ज़्यादा आ रहे हैं अब, तो आपका रिकन्सिलिएशन पास आ रहा है। कॉन्ग्रेचुलेशन मैं तो अभी से बोल रही हूँ, मुझे लगता है within one and one and half month आपका रिकन्सिलिएशन हो जाएगा आपके पार्टनर के साथ, बिकॉज आप दोनों ही ये फील करते हो कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हो और काफ़ी अच्छा फील करते हो एक दूसरे के लिए। Self respect, forgiveness and commitment. Future में ये इंसान माफ़ी मांग सकते हैं और कमिटमेंट दे सकते हैं। ये सबके केस में तो नहीं होगा, लेकिन जो बहुत हायर लेवल तक जा चुके हैं अपने जर्नी में तो डेफिनेटली उनको कमिटमेंट मिलने के चांसेस हैं। ये जो भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है आप दोनों के बीच में रिजॉल्व होगा, डोंट वरी। तो फॉरगिवनेस हो सकता है कि आप उनसे माफ़ी मांगो, वो आपसे माफ़ी मांगे और आप सॉर्ट आउट कर लोगे चीज़ों को। सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ रहा है आप दोनों का, ठीक है, और एक दूसरे आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दे रहे हैं, आप अपना सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ा रहे हो, वो अपना बढ़ा रहे हैं और आप दोनों अलाइन हो रहे हो अपने हायर गोल की तरफ। And love, this is unconditional love guys, जो आप एक दूसरे से करते हो। ऐसा प्यार मिलना बहुत मुश्किल है, अगर मिल गया तो you are very lucky. Okay, so मुझे लगता है कि यह जल्दी कमिटमेंट के चांसेस हैं यहाँ पर और सब अच्छा हो जाएगा, बिल्कुल दिख रहा है यहाँ पर ऐसा ना। नेक्स्ट एक्शन में हो सकता है ये इंसान आपको सॉरी बोलेंगे। कुछ मैसेजेस देख लेती हूँ मैं यहाँ से क्या आने वाले हैं। चलो, काफ़ी सारे मैसेजेस आ गए, इनको पढ़ेंगे और देखते हैं क्या लिखा है। I could listen to your voice for days on end. पूरे दिन पूरी रात ये आपकी वॉइस सुन सकते हैं। When we first met, I just always had this feeling about you. Wow. Give me a chance to love you and I promise I, I, I will do my best to make you smile every day. Reconciliation होगा, don't worry. Please don't give up on me. I miss looking into your eyes. You are my home. Wow. You are my home. And I want to reconcile with you. And reconciliation के कार्ड्स तो वैसे भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। So I want to reconcile with you. ये इंसान चाहता है अब रिकन्सिलिएशन करना। I'm hoping things will work out. I have a lot of sexual thoughts about you.
Even though we are not together, I can't see myself letting you go. Lovely. Let's see more. Okay, uh, holding your hands in the most awesome feeling in the world. You are the most beautiful person I have ever seen. Everything is possible. I will do better. I don't know how to express my love to you, so I keep it inside. इस इंसान को एक्सप्रेस करना भी नहीं आता. You are, you are mine and I will always be yours today, tomorrow and forever. That is why it's a very, very e-, eternal love. I'm speaking through songs. Okay. I know I'm not perfect and I know you are not either, but I'm willing to work on us because I love you and love is never perfect. Wow. I know we are being spiritually guided. Wow. Your touch is like no other. I have toxic habits. Hmm. ये ख़त्म होंगे, डोंट वरी. यही तो इनका इनर वर्क है, इन्हें ख़त्म करना. It is time for career breakthrough. Just thinking about you makes me smile. I do believe fate is the reason for us. बहुत प्यारे मैसेजेस हैं, बहुत पॉजिटिव एनर्जी और रीडिंग है ये। सो आई होप कि आपको पसंद आई होगा ये प्रेडिक्शन। सो अभी के लिए बस इतना ही guys. Bye bye, take care.